बीते तीन मही को दिल्ली के मुखमंदरी अर्विंद केजरिवाल के सकारी आवास पर राजसबा सांसत स्वाती मालिवाल के साथ कतित मालपीट का मामला सामने आया था जिसमें तमाम जाज पर्थाल के बाद अभी एक केस कोड में है दिली की कोड ने अभी तक केजरिवाल के पीए को जमानत नहीं दी है वहीं अब इस मामले से जोड़ी एक बड़ी खबर सामनी आई है दरसल स्वाती मालिवाल ने एक पत्र लिखा है जिसके द्वारा उन्होंने इंडिया गटवनन के सभी बड़े नेताओं से मिलने का समय मांगा है स्वाती मालिवाल ने CM केजरिवाल के घर हुई मारपीट के संबंध में ये पत्र लिखा है साथी उन्होंने सोचल मीडिया प्रेटवार्म एक्सपर दो पन्नों का लेटर भी शेर किया है सौती मालिवाल ने अपने एक्स हेंडर पर लिखा है कि पिछले 18 सालों से मैंने जमीन पर काम किया है और 9 सालों से महिला आयोग में 1,70,000 केस की सुनवाई किया है बिना किसी से डर कर और किसी के आग जुके महिला आयोग को एक बहुत उचे मुकाम पर खड़ा किया है पर बहुत दुख की बात है कि पहले मुझे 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 मुखमंदरी के घर पर बुरी तरह पीटा गया फिर मेरा चरितर हरन किया गया इसके साथ उन्होंने आगे लिखा कि आज इस विशे में मैंने इंडिया गटबंदन के सभी बड़े नेताओं को पत्र लिखा हैं मैंने सबसे मिलने का समय भी मांगा है वहीं आपको बताते चलें कि CMKJRVAL के PA की दिल्ली की अदालत ने नियाईक हिरासत 22 जून तक बढ़ा दी है वीडियो कॉन्फरेंसिंग की मदद से ड्यूटी मेट्रोपॉलिटन मजिस्ट्रेट के समक्स विबव को पेश किया गया जहां उनकी हिरासत अफ़्दी बढ़ा दी गई और दिल्ली पुलिस को उन्हें 22 जून को पेश करने का निदेश दिया गया है नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेर जरूर करें और हाँ हमें सबस्क्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहे हमारे साथ और देखते रहे है योस 24